हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी लोग? The political master में आप सभी का स्वागत है। Cbse class 10 और क्लास 12 के वो सभी विद्यार्थी जो इस बार के रिजल्ट से असंतुष्ट हैं, असहमत हैं, Unsatisfied हैं, वो सभी छात्र इस वीडियो बिल्कुल एंड तक जरूर देखें। दोस्तों, अगर आपने Cbse के मार्क्स वेरिफिकेशन के लिए apply कर दिया है तो ये वीडियो आपके लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपने apply नहीं किया और apply करने वाले हैं तो भी ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये सारी चीज़ दोस्तों ऑफिशियल है। और जो दोस्तों मैं Cbse के ऑफिस में जाकर आज जैसे आप सभी को पता है, मैं Cbse ऑफिस में जाकर वो सारी चीज़ें पता करके आया था कि भाई मार्क्स वेरिफिकेशन में कितने परसेंट चांस हैं आपके नंबर बढ़ने के। सो एंड तक ज़रूर देखिएगा दोस्तों। तो वो सभी छात्र छात्राएँ जो इस बार जो है मार्क्स वेरिफिकेशन के लिए दोबारा से apply कर रहे हैं, तो उनके मार्क्स कितने बढ़ने के चांसेस हैं? तो मार्क्स बढ़ने के चांसेस आपके दोस्तों कितने 100% है। जी हाँ, अगर आपने सही मायने में अच्छा पेपर आपने दिया था और अगर काउंटिंग में, जी हाँ, टोटल करने में कोई गलती होती है तो यहाँ पर डेफिनेटली जो आपका नंबर 101% बढ़ने वाला है। ये खुद Cbse के ऑफिसर ने मुझे बताया है कि अगर काउंटिंग में कोई गलती हुई है तो इसी स्टेप में आपके नंबर बढ़ा दिए जाएंगे, जो 7-8 अगस्त से पहले पहले आपका रिजल्ट आ जाएगा दोस्तों। सो यहाँ पर मार्क्स वेरिफिकेशन के लिए बच्चे बच्चे ध्यान दें, जिन्होंने मार्क्स वेरिफिकेशन के लिए apply कर दिया है उनका रिजल्ट 100% बढ़ने की संभावना है। और साथ ही साथ यहाँ पर जिस प्रकार मैंने कहा कि 100% बढ़ने की संभावना है, कम होने की संभावना ना के बराबर है। जी हाँ, कम होने की संभावना ना के बराबर है। 1% मान लेते हैं कि बच्चे के रिजल्ट कम हो सकता है, लेकिन डेफिनेटली 100% बढ़ सकता है, या तो आपका वही मार्क्स रहेगा। दूसरी बात दूसरी बात बच्चे लगातार क्वेश्चन करें कि सर क्या हम डायरेक्ट जो है डायरेक्ट अपने आंसर शीट की फ़ोटोकॉपी नहीं ले सकते? तो इसका जवाब बिल्कुल भी नहीं ले सकते। जिन छात्र छात्रों द्वारा मार्क्स वेरिफिकेशन करवाया गया है, उनके द्वारा apply किया गया है, वही बच्चे के अपने आंसर शीट की फ़ोटोकॉपी ले सकते हैं, अन्यथा कोई दूसरा बच्चा इस तरह की कॉपी नहीं ले सकता है। तो अगर आप सही मायने अपने नंबर को बढ़ाना चाहते हैं और आपको लगता है कि आपने 100% अपने एग्जाम में दिया था और एग्जामिनर की गलती और काउंटे काउंटिंग करने वाली गलती की वजह से आपके नंबर कम आए हैं और वेटेज सिस्टम के माध्यम से आपके नंबर कम आए, तो डेफिनेटली आपको दोनों प्रोसेस से जो है दोनों प्रोसेस से गुजरना होगा। ये मेरे शब्द नहीं दोस्तों, बाकौल ये Cbse के ऑफिसर के जो शब्द हैं जो उन्होंने मुझे आज बताया था। तो दोस्तों इसके साथ साथ मैं आप सभी को बताते चलूँ, कंपार्टमेंट जो भी छात्र देने वाले हैं या कंपार्टमेंट के लिए आप सभी को पता कि फॉर्म निकला था, बट Cbse ने फॉर्म को तुरंत ही हटा लिया, सर्कुलर के द्वारा तुरंत ही हटा लिया।
और इसके पीछे बहुत सारे रीजन हो सकते हैं, वो सारे रीजन दोस्तों मैं आपको कल बताने वाला हूँ। सो इसका वेट ज़रूर कीजिए, कल या आज शाम तक मैं सारी चीज़ें क्लियर करने वाला हूँ। सो प्लीज़ वेट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, सारी चीज़ बताने वाला क्यों वापस लिया गया, आखिर उसमें क्या क्या दिक्कत आ गई उस सर्कुलर को, कंपार्टमेंट वाले सर्कुलर को वापस लेने के लिए। बहरहाल अभी आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी था कि अगर आप मार्क्स वेरिफिकेशन के लिए अप्लाई नहीं करें या कर नहीं या नहीं करें और करने वाले हैं तो लास्ट डेट आज समाप्त होने वाली है, तो जल्द से जल्द आज इसको अप्लाई अप्लाई कर दें और अपना नंबर बढ़ावा लीजिए दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों अब मैं आपके लिए तो पता है सारी चीज़ जतन कर रहा हूँ कि आपका जो कंपार्टमेंट है, जो आरटी है, वो समाप्त हो जाए और आपको भी न्याय मिले, जैसा कि 2021 के रिजल्ट में किया गया था। बिना किसी एग्जाम के सभी छात्रों को अच्छे अच्छे नंबर दे दिए गए थे। इस बार ऐसा क्यों नहीं किया गया, आखिर क्या गलती होगी इस साल के छात्रों, जबकि इस साल के छात्र पिछले वाले छात्रों से बहुत ज़्यादा परेशान है। ये पहला बैच है जिसने दो दो बोर्ड एग्ज़ाम दी, ये पहला बैच है जिसमें कोविड के दौर में पढ़ाई करते हुए एग्ज़ाम दिया, ये पहला बैच है जिसने पढ़ाई ना करते हुए भी एग्ज़ाम दिया। तो बहुत सारी समस्याओं का सामना करने के बाद भी इस बैच ने हिम्मत दिखा और एग्ज़ाम दिया, और एग्ज़ाम देने के बाद Cbse की गलती की वजह से बच्चों का भविष्य अधर में लटक गया। बहुत सारे बच्चे अवसाद में चले गए। मेरे पास हज़ारों की संख्या मैसेज है दोस्तों, अगर मैं आपको मैसेज देखा दूँ तो आप खुद समझ जाओगे कि बच्चे कितने ज़्यादा डिप्रेशन में हैं। और मैं उन सभी बच्चों के तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जो इस वक्त मेरे साथ खड़े हैं और अपने साथ खड़े हैं, क्योंकि दोस्तों अगर हम साथ नहीं रहेंगे तो हमारा साथ देने वाला कोई भी नहीं है। आप मेरी भी सहायता आप कर सकते हैं वीडियो को पूरी देखकर, वीडियो को लाइक कर, शेयर कर, कमेंट कर कर, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया ताकि हर बच्चों तक ये बात पहुँचे कि हमें करना क्या है। बहुत से बच्चे लगातार मुझसे कह रहे हैं कि सर आप, आप एक ग्रुप बनाइए और हम कोर्ट तक जाएंगे, ठीक है, हम आपको फंड करेंगे और आप हमारा, हमारी बात आगे तक पहुंचाइए। देखो दोस्तों, ये मुझे तो नहीं पता ना आज तक मैंने ऐसा काम किया है कि ये फ़ंड क्या होता है, किस तरह से फ़ंड इकट्ठा करके लड़े जाते हैं केस या किस तरह जाया जाता है, क्योंकि ऐसे बहुत सारे केस में क्या होता है, बहुत सारे जो टीचर्स होते हैं बच्चों के पैसे लेकर कुछ काम नहीं करते हैं। तो आपको बताना है कि क्या ऐसा करना सही होगा, क्या हमें आगे जाने के लिए आपकी सहायता या आवश्यकता की ज़रूरत है, तो वो सारी चीज़ें आप पर निर्भर करता है दोस्तों। अगर आप कमेंट में बताएंगे तो वो चीज़ भी हम करके देख लेंगे। हम अपने जितने भी बच्चे Cbse के एग्ज़ाम जो रिज़ल्ट उससे अनसेटिस्फाइड हैं, उन तमाम बच्चों ग्रुप बनाकर हम खुद जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया और हाई कोर्ट में अपना पिटीशन दायर करेंगे, वकील हायर करके। आपको सभी को पता है कि वकील हायर करना आसान बात नहीं है, उनकी फ़ीस होती है, वो सारी चीज़ें आपको पता है। तो अगर आप चाहते हैं कि हम कुछ इस तरह से अपना स्टेप आगे बढ़ाएं ताकि हमारा हमारे साथ न्याय और जल्दी तरीके से हमें न्याय मिल सके, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए और वो सारी चीज़ें तो आप खुद बता सकते हैं कि कैसे करना है। वो चीज़ें फिर मैं वो ज़रूर करूँगा और आपके लिए हक के लिए मैं अपने पूरा हंड्रेड परसेंट वैसे भी दे रहा हूँ। और भी अगर आप ऐसा करना चाहते हैं, इस तरह से हो सकता तो क्यों, मतलब कोई भी चीज़ यानी किसी भी तरीके से बस आपको न्याय मिल सके, मेरी पूरी यही कोशिश है। तो अगर आप चाहते हैं कि आप प्रोत्साहन राशि या फंड जमा करके हम केस लड़ सकें, Cbse के खिलाफ पिटीशन दायर करके कर सके इस रिजल्ट के खिलाफ, सो वो भी हम करने के लिए तैयार हैं। आप सुझाव दीजिए, बाकी दोस्तों काम आपको खुद ही पता है। इस वीडियो में बस इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय।